नमस्कार दोस्तों मैं अमर्नाद कुमार गांदी जी और भगत सिंग में क्या प्रोलम हो गया दोनों तो एक साथ रह सकते थे अब कजिरिवाल जी गांदी के नाम पे राजनीती करने के लिए आये थे अन्ना को लेके आये थे और गांदी का फोटोपी लगा कर महतवा गांदी के नाम पे अंदोलन सुरू किया और फिर चुनाओ जीता आज गांदी को निकाल के फेक दिया भगत सिंग को उठा लिया और मुझे ये समझ मिनाए इसकी बेब कुभी में मुझे हसी आती है और पंजाब के लोगों को भी आना चाहिए कि क्या पंजाब को लोगों गांदी से दुस्मनी है अगर वहाँ पे गांदी भी रहते हैं उस फोटो में जहाँ पर फोटो लगा हुआ है भगत सिंग भी होते और अम्भिदकर भी होते तो क्या प्रोलम था क्यजरिवाल जताना क्या चाह रहे है कि गांदी से दुस्मनी हो गई या पंजाब के लोगों को गांदी से दुस्मनी है जिस गांदी को तुम यहां निकाल के फेक रहे हो, फोटो को हटा दिया, आज मैटगासकर के राजधानी में, उहां उनका नाम पर चौराहे पे, उनका नाम रखा गया, महत्मा गांदी के नाम पे, आज अभी अभी, सर्म आने चाहिए, यह साबित होता है कि केजरिवाल RSS का दलाल है, सिर्फ RSS को गांदी से दुस्मनी है, वो नहीं चाहता था RSS, और नातुराम गोट से के जो सपोर्टर है, वो गांदी से उसको दुस्मनी है, लेकिन पंजाब की लोगों को गांदी से दुस्मनी होगा, यह मुझे नहीं पता था, और यह पंजाब की जंता से मैं पूछना चाहता हूँ, कि क्या आपको गांदी से दुस्मनी है, गांदी और भगसिंग की दुस्मनी कभी थी, गांदी और अंबेदकर की कभी दुस्मनी थी, और जिस केजरिवाल ने अंबेदकर की फोटो लगा के कहता है कि मैं अंबेदकर अबादी हूँ, तो अंबेदकर तो मंदिर में नहीं जाते थे हनुवान मंदिर में चीत के खुशी में दिल्ली के अनुवान मंदिर जाना है अम्बेतकर तो इस तीर थूर्थ के बिरोदी थे कट्टर बिरोदी थे वो महत्मा बुद्ध के पुजारी थे बुद्ध ने भी यही कहा कि मुर्थी पुजा नहीं होता है बुद्ध यह कहते कि कोई भगवानी नहीं होता है दुनिया में कोई भगवान नहीं है कोई आत्मा नहीं है कोई गौड नहीं है मात्मा बुद्ध यह कहा था तो कांधी से दुस्मनी होगी ये सोचने वाली बात है और क्या कहना चाहता है केजरिवाल ये बहुत ही सर्मनाक है अम्धिकर की मुर्ती लगाई है फोटो लगा हुआ था ठीक है भगसिंगा लगाई है बहुत दुनिया भगसिंग के क्यों नहीं लगेगा तो बगल में गांधी का था तो उसमें क्या बहुत है द stinks ब टेरे शजचे लेकर अब तक गांधी की फोटो रूपिया फर गांधीका फोटो है वारत के यह भूल मैंव। पूरे बारत के नोट पर गांधी का फोटों हो लिए तो बिना महान आद्मी से बने हुए हो जाता है गांधी का फोटों क्या हर देस में कहीं भी चले जाएए उस देस के बड़े लोगों का जो महान आदमी है उसका फोटो जरूर है रूगिया पर कहीं नोट के उपर होता है तो बिना महान के बने हुए हो जाता है क्या जो पता ही नहीं था विस्प को कि गांधी कौन है एक फिल्म मना दिया तो गांधी फेमस होगा बना गांधी को कोई जाने gelecek नहीं लैंसल मंदेरा तो गांधी के जानते थे और गांधी को सूलों पर चाटके लेंसल मंदेरा को लोगोंने जाना पारिटिन लूतर कींग को कैसे उप गांधी के अदरसों पर वantry चल ले थे तो कैसे बात कर रहे हैं गांधी को युखा कर फेक दिया गांधी से केजरिवाल को दुस्मानी चाए आरेसस को दुस्मानी सिर्फ इसलिए है कि गांधी ने हमेशा सुरू से ही दलित पिछरों की राजनिती करी बेटन से आने के बाद दलित पिछरों को जोरा, मुस्लीमों को जोरा, सब को जोरा एक्जुट किया क्योंकि सवर्ण उस समय अंग्रेजों के साथ मिले हुए थे अंग्रेजों के साथ राय बहादूर बने हुए थे कोई दरवारी बने हुए थे और अंग्रेजों के साथ मिलके ही काम कर रहे थे सिपाही में भरती हुए थे अंग्रेजों के साथ मिलके राइफल लब बंदूग से गोली चला रहे थे अपने हिंदुस्तानियों के उपर बहुत कम 2-4% जो सवर्न थे वो लड़ाई लड़ रहे थे बाकी ने फिर उन्होंने गांदी जीने सबको जोरा और बाकी लोग भी दीडे दीडे जूरे लेकिन जो RSS के मानने वाले थे नहीं जूरे वो जूरे वो दर ही रहे अंग्रेजों के साथ ही रहे माफी बीड़ जाए से लोग सेंगठन बना के उदर सरकार बना रहे ते जिन्ना के साथ मिल गए आज केजरिवाल को गांदी से दुस्मनी है मैं पंजाब के लोगों से पुछना चाहता हूं कि क्या गांदी से आपको दुस्मनी है दुस्मनी है तो मतलग आईए फोटो कोई जरुवत नहीं है मुबारक हो आप सबको पंजाब के भाईयों और आप लोगों ने आखिर पंजाब में RSS को इंट्री दे दिया आज फोटो गंदी का फोटो हटाना बतलग पंजाब में RSS की इंट्री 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 से नहीं डायरेक्ट्री से दे दिया आप लोगों ने बहुत बहुत मुबारक हो जय हिंद जय भारत